नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeepchauhan और आप देख रहे हैं khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी। दोस्तों, कहते हैं ना कि घर को बाहर से कोई खतरा हो, बाहर से कोई घर की नींव खोदने की कोशिश करे तो उसे संभाला जा सकता, उसका इलाज किया जा सकता है। लेकिन घर के ही लोग, अपने ही लोग अगर आपकी नींवें खोदने लग जाए तो उस घर का गिरना तय है। और मुझे लगता है कि बीजेपी के अंदर अब बहुत सारे लोग ऐसे हो गए हैं जो बीजेपी की खुद की नींव खोद रहे हैं। अब ताज़ा उदाहरण है वही कंगना जी और मोदी जी के पुराने साथी prashant kishor. Prashant kishor यूं तो कहने को अपने आप को जन सुराज पार्टी का मुखिया बता रहे हैं और अलग रखते हैं, लेकिन अब उनकी हकीकत हम सब के सामने खुल चुकी है कि जिस तरह से लोकसभा चुनाव में उन्होंने मोदी जी के लिए खुल के बैटिंग की थी तो उनका पर्दाफाश हो चुका है। जानते हैं सब लोग कि मोदी जी के लिए बैटिंग करते हैं। अब वो और kangana ranaut, दो लोगों ने यूं लग रहा है कि अब फिलहाल मोदी जी को बड़ी मुश्किल में डाल दिया। कंगना जी तो वैसे ही मुश्किल में डालने के लिए आजकल बीजेपी के मशहूर हो चुकी हैं। कभी किसानों के बयान को लेकर वो मुश्किल में डाल देती हैं तो कभी और चीज़ों को लेकर। अब kangana ranaut ने आज तक के इंटरव्यू में जो जातिगत जनगणना को लेकर कहा है, उसको लेकर बीजेपी को बहुत दिक्कत होने वाली है। जातिगत जनगणना ऐसा मुद्दा है जो इस वक्त किसी ने अगर सबसे ज्यादा हर्ट बीजेपी को किया है, किसी ने सबसे ज्यादा नुकसान लोकसभा चुनाव में किया है तो वो है जातिगत जनगणना का मुद्दा। अब kangana ranaut और prashant kishor दोनों ने इस जातिगत जनगणना के मुद्दे को सिरे से नकार कर एक टूक कह दिया है कि ये नहीं होनी चाहिए। kangana ranaut ने तो सीधा कह दिया नहीं होनी चाहिए, और prashant kishor जिस तरह से जातिगत जनगणना को लेकर rahul gandhi पर ही सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं पहले वो करे फिर हम करेंगे, ये सारी प्रॉब्लम्स मोदी जी के लिए खड़ी करने वाली है। पहले आपको दिखाता हूं कि ये देखिए आपकी स्क्रीन पर है prashant kishor क्या कह रहे हैं। rahul gandhi को लेकर, Congress को लेकर जातिगत जनगणना के मुद्दे पर कई ट्वीट किए। वो तो कह रहे हैं कि साठ साल से Congress थी तो जातिगत जनगणना क्यों नहीं की। फिर कहते हैं कि Congress जहां उनकी सरकार है वहां जातिगत जनगणना कराए, उसको लागू करे, फिर हम उसको फॉलो करेंगे।
तो rahul gandhi जी को ये बताना चाहिए कि भाई साठ साल से ये आपको ज्ञान कहाँ आपका गया था, साठ साल से तो आपके लोगों की सरकार थी, तब जनगणना करके पूरे देश का भला कर देते। चलिए मान लीजिए अब उनको अक्ल आया है, अब उनको समझ में आई है बात, तो जनगणना जिन राज्यों में Congress की सरकार है, तेलंगाना में है, कर्नाटक में है, हिमाचल में है, वहां पर करके गरीबी दूर कर ले। हम लोग सब लोग उनके पीछे उसी मॉडल को मान लेंगे। अगर जातिगत जनगणना से गरीबी दूर होती तो बिहार में तो जनगणना हो गया, तो यहाँ गरीबी किसका दूर हो गया?
rahul gandhi ji Congress के जहां जहां सरकार है वहां जनगणना करा के गरीबी दूर कर ले, हम लोग सब उनका झंडा उठा के घूमेंगे, उसी मॉडल को फॉलो कर लेंगे। जातिगत जनगणना से या किसी भी तरीके के सर्वे से आपको सिर्फ इतना पता चलता है कि समाज के किस वर्ग की स्थिति क्या है, लेकिन वो पता चल रहा है, उसका कोई रास्ता जब तक नहीं निकालिएगा। लोग गरीब हैं ये तो पता है, लेकिन गरीबी से निकलेंगे कैसे इसका रास्ता न बना बताना पड़ेगा। बिहार देश में सबसे गरीब और पिछड़ा राज्य है, इसके लिए जनगणना की जरूरत है, ये तो सब लोग जान रहे हैं।
हालांकि अभी prashant kishor कहीं नजदीक भी नहीं है सत्ता के, लेकिन kangana ranaut तो उनसे एक कदम आगे निकल के बाकायदा ये कह रही हैं कि जातिगत जनगणना होनी ही नहीं चाहिए।
देखेंगे।
जातिगत जनगणना होनी चाहिए?
बिल्कुल भी नहीं।
नहीं।
अब मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से kangana ranaut रोजाना बीजेपी के लिए बहुत बड़े बड़े गड्ढे खोद रही हैं, तो ऐसा ना हो कि पार्टी कहीं इनसे ही किनारा कर दे और फिल्म के चक्कर में, दरअसल अपनी फिल्म के प्रमोशन के चक्कर में, अपनी फिल्म को हिट कराने के चक्कर में, बीजेपी को फ्लॉप करने के चक्कर में क्यों उतरी है kangana ranaut, ये शायद बीजेपी वालों को भी समझ में नहीं आ रहा, प्रधानमंत्री को भी समझ में नहीं आ रहा होगा। लेकिन prashant kishor अगर ऐसी बात करते हैं तो उसको लेकर थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, पर मुझे लगता है बीजेपी को सोचना चाहिए। prashant kishor जरा अपने आप में झांक के देख लें, अपने आप को झांक के देख लें कि वो किस बैकग्राउंड से आते हैं, उनका क्या हिसाब किताब रहा है, तो शायद ज़्यादा बेहतर होगा rahul gandhi से सवाल पूछने से पहले। क्या इस देश की जनता को अब prashant kishor की बात पे भरोसा है? बिल्कुल नहीं है। अगर prashant kishor ने लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री के लिए बैटिंग नहीं की होती, उनके सारे आंकड़े झूठे नहीं हुए होते, तो शायद अभी भी prashant kishor थोड़ी बहुत उनकी बात सुनी जाती। लेकिन अब जब उन पर ठप्पा लग चुका है बाकायदा बीजेपी के स्लीपर सेल का, तो वो rahul gandhi से सवाल पूछें, ये उनको भी थोड़ा सोचना चाहिए एक बार। prashant kishor का आप खुद का इतिहास देख लें, prashant kishor के इतिहास को खंगालेंगे तो आपको यही समझ में आने लगा है लोगों को कि जिस दिन से prashant kishor ने Modi ji को छोड़ा, अब वो छोड़ा सामने दिखाने के लिए छोड़ा, लेकिन वो हमेशा Modi ji के साथ जुड़े रहे। लेकिन Modi ji को छोड़ने का नाटक करने के बाद जिन जिन से जुड़े उन उन सब पार्टियों में संघ का और बीजेपी का एजेंडा लागू करवा के आए। आप उदाहरण के लिए देख लीजिए, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के साथ गए, क्या हुआ उसके बाद? बीजेपी पार्टी को तोड़ने में कामयाब हुई, शुभेंदु अधिकारी जैसे कई लोग वहां से निकले। पंजाब में अमृतसर अमरिंदर सिंह के साथ जुड़े जब Congress के थे वो और मुख्यमंत्री बन रहे थे, तब क्या हुआ? आज अमरिंदर सिंह और उनके साथ कई लोग बीजेपी में हैं। अमरिंदर सिंह, सुनील जाखड़, सारी कौम एक तरह की एक पूरी जमात बीजेपी में है। बिहार में जेडीयू के साथ जुड़े थे, जेडीयू जो है जेडीयू को बीजेपी खत्म करने पे तुल गई थी, तो जेडीयू को बीजेपी का साथ छोड़ के आरजेडी का साथ पकड़ना पड़ा था।
तेलंगाना में गए, बी आर एस के साथ जुड़े, आज बी आर एस की हालत क्या है ये सबको मालूम है। आधे से ज़्यादा बी आर एस या तो Congress में है या बी जे पी में है, और बी आर एस की जगह पूरी खत्म करके वहां बी जे पी के लिए जगह बना दी। तमिलनाडु गए, तमिलनाडु में डी एम के के साथ जुड़े, क्या हुआ वहां? आज बी जे पी अपने वहां फुटहोल्ड बनाने में कामयाब हो गई। यानी जहां जहां prashant kishor गए हैं वहां वहां उन्होंने बी जे पी के लिए जमीन तैयार की, बी जे पी के लिए वहां वहां पूरा हिसाब किताब रखा और बी जे पी को लिए एक बी जे पी के लिए एक एजेंट की तरह काम किया और बी जे पी एक स्लीपर सेल की तरह prashant kishor को यूज करते आई। लेकिन इन लोकसभा चुनाव में जब उनका कच्चा चिट्ठा खुल गया तो अब खुद एक पार्टी बना के सामने आए हैं, वो बिहार का चुनाव लड़ना चाहते हैं। लेकिन सच्चाई खुलने के बाद अब prashant kishor भी जानते हैं कि उनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है सिवाय इसके कि वो खुल के सामने आए और rahul gandhi, तेजस्वी यादव या इंडिया अलायंस के सभी घटकों की बुराई करें। एक वक्त में तो उनको rahul gandhi बड़े अच्छे नेता लगते थे, एक वक्त में तो उन्हें लगता था rahul gandhi देश का भविष्य है, और आज जब rahul gandhi ने उनकी बात नहीं मानी तो rahul gandhi से अब ये सवाल पूछने लगे, ये prashant kishor की हालत हो गई। तो मेरे हिसाब से स्मृति ईरानी का मैंने सुबह वीडियो में बताया था कि किस तरह से अब वो भी rahul gandhi की कायल हो गई हैं, किस तरह से हरियाणा का एक सिंगर रॉकी मित्तल अब राहुल भजन गा रहा है, जो खुद राहुल को सुबह से शाम तक गाने के जरिए उसके जरिए बदनाम करते थे। पत्रकार, बड़े बड़े सो कॉल्ड सोशलिस्ट पत्रकार और राइटर्स राहुल भक्ति में समा गए हैं, मोदी भक्ति छोड़ के राहुल भक्ति करने लगे हैं। ये सब बदलाव और ये सब बदलाव ये है कि सब Modi जी के लिए गड्ढा खोद रहे हैं। बी जे पी को रोजाना एक गड्ढा भरना होता है तो चार गड्ढे और खुले मिल रहे हैं, ये हालत हो रही है। अब तो लोग कहने लगे हैं कि अगर महाराष्ट्र, हरियाणा, झारखंड और जम्मू कश्मीर में कहीं बी जे पी हार जाती है तो Modi जी के लिए अपना प्रधानमंत्री पद बचाए रखना भी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बी जे पी के अंदर, संघ के अंदर बहुत जबरदस्त उनके खिलाफ एक रिजेंटमेंट आ जाएगी, क्योंकि उनके नाम का जो तूती बोलती थी, जो सिक्का चलता था, वो निपट चुका है। दूसरी तरफ Congress कितने उफान पर है, अगर आपको इसका उदाहरण देखना हो तो इसके लिए आपको हरियाणा आना चाहिए, नहीं तो हरियाणा के बारे में जानिए। हरियाणा में चुनाव होने हैं एक अक्टूबर को, नब्बे सीट हैं टोटल मिला के नब्बे सीट है। दस साल से बी जे पी की सरकार है वहां पर और Congress इस वक्त सरकार बनाने की पूरी स्थिति में है। और Congress की पॉपुलैरिटी वहां दीवानगी में कैसे बदल रही है, इसका मैं उदाहरण आपको बताता हूं कि नब्बे सीटों के लिए पच्चीस सौ बावन आवेदन आए हैं Congress के अंदर टिकट के लिए। सोचिए, पच्चीस सौ बावन तो जो आवेदन है जिन्होंने किया है, जो बड़े नेता जो आवेदन नहीं करते उनका नंबर भी आप गिन लीजिए। तो आप मान के चलिए तकरीबन तकरीबन सत्ताईस सौ लोगों, सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ लोगों ने नब्बे सीटों के लिए अप्लाई किया, यानी पर सीट तकरीबन तीस उम्मीदवार हैं।
तकरीबन तीस उम्मीदवार हैं एक टिकट के लिए, एक तीस दावेदार हैं एक टिकट के लिए हरियाणा में कांग्रेस की। कांग्रेस का उफान, कांग्रेस के लिए दीवानगी इस कदर है क्योंकि लोगों को मालूम है कि कांग्रेस तो जीतेगी ही जीतेगी। इसीलिए कांग्रेस ने अब उस पर शर्तें भी बहुत रख दी। कांग्रेस ने न सिर्फ ये तय कर दिया है कि जो सांसद हैं वो चुनाव नहीं लड़ेंगे विधानसभा चुनाव। ये एक तीर से रणदीप सुरजेवाला और कुमारी शैलजा को साफ संदेश दे दिया गया कि अब आप जितनी मर्जी मुख्यमंत्री की दावेदारी ठोकिए, आप फिलहाल चुनाव नहीं लड़ रही। और साथ ही एक और जो कांग्रेस ने शर्त रख दी है उम्मीदवारों पे कि वो दो, दो बार से ज़्यादा चुनाव हारे हैं, शायद उन्हें भी निराशा ही हाथ लगेगी।
वो जितना भी गठबंधन करना चाहते हैं वो करते रहे हैं। कोई सबसे बड़ा ठग वो देश का जो है बाहर निकले कि मैं गठबंधन करना चाहता हूँ तो बात से प्रभावित होकर कर लेता है, मगर आखिर में तो वो बंदा जो जिससे गठबंधन करते वो भी ठगाई महसूस करते उसको छोड़ के चला जाता है। प्रजा ने तो पहले से छोड़ दिया है,
आपके खेमे में है कोई गठबंधन की कोई चांसेस सर? जो सपा की खबरें बार बार निकल कर आ जाती हैं।
उसको नहीं पता है। वेणुगोपाल जी ने
आ, सर अनिल विज ने कहा कि जो ढाई ढाई सौ नहीं ढाई हजार आवेदन जो आए हैं उसको लेकर कांग्रेस मार्केटिंग कर रही है, आ, क्योंकि उनको मालूम है कि जीत नहीं मिलने वाली।
बीच सब अपनी टिकट तो निश्चित कर ले।
सर कोई फॉर्मूला ऐसा भी है, दो तीन बार जो चुनाव हार चुके हैं उनको इस बार चुनाव में टिकट देने से परहेज की जाएगी कांग्रेस द्वारा?
It could be one of the factor, परहेज की जाएगी वो मैं नहीं बता सकता हूँ, मगर it could be one of the factor कि जिसका ट्रैक रिकॉर्ड सही नहीं तो जरूर से उसके भी सामने विपरीत जाता है।
उधर हरियाणा में बीजेपी का ये हाल है कि अपनी पुरानी साथी जिनको साढ़े चार साल तक अपने साथ रखा, फिर छः महीने पहले उन्हें लात मार के अलग कर दिया, जेजेपी उनसे रिक्वेस्ट कर रही है कि थोड़े से तो स्ट्रांग हो जाओ, कम से कम पाँच सात सीट ले लो, कुछ तो कांग्रेस का नुकसान करो। ये आलम हो गई है। उधर जेजेपी रोजाना फिलर भेज रही कि किसी तरह कांग्रेस के साथ गठबंधन हो जाए। I N L D और समाज बहुजन समाज पार्टी अपनी जमीन तलाश रही है। तो ऐसे में फिलहाल कांग्रेस के लिए कोई मैदान में दिख नहीं रहा कि वहां मुकाबला कर सकता। और ये देखिए, ये लोकपोल का एक सर्वे है। ये लोकपोल जो है इन्होंने कर्नाटक को भी बहुत सही सर्वे दिया था, बहुत जगह इनका सर्वे सही निकला। लोकपोल का सर्वे हरियाणा में बताता है लोकपोल का सर्वे कि बीजेपी को पैंतीस से सैंतीस प्रतिशत वोट के साथ बीस से उनतीस सीट मिल सकती है। कांग्रेस को छियालीस से अड़तालीस प्रतिशत वोट शेयर मिल सकता है और सीटें अट्ठावन से पैंसठ सीटें, और अन्य को तीन से पांच सीटें। सिर्फ अट्ठावन से पैंसठ सीट दे रही है लोकपोल नब्बे में से कांग्रेस को, और मेरा खुद का भी आंकड़ा बावन से अट्ठावन सीट का है आज की डेट में। ये इस वक्त स्थिति है कांग्रेस की। और मैं फिर एक बार दोहराऊंगा, आज लिख के ले लीजिए, एक अक्टूबर को है, एक महीना बचा है चुनाव प्रचार को। यहां से अगर कांग्रेस को कोई पचपन सीट से नीचे, हराना तो दूर की बात, पचपन सीट से नीचे भी कोई अगर कोई ला सकता है वो सिर्फ और सिर्फ खुद कांग्रेस है। इसके अलावा कोई आउटसाइड फैक्टर कांग्रेस को फिलहाल वहां पचपन सीट से कम नहीं जीतने दे सकता।
Congress ही है जो कांग्रेस का नुकसान कर सकती है और कोई नहीं। मध्य प्रदेश का एग्जाम्पल याद रखना पड़ेगा कांग्रेस को। इसके अलावा जिस तरह की दीवानगी इस वक्त हरियाणा में कांग्रेस के लिए है, जिस तरह का माहौल कांग्रेस का है, शायद कांग्रेस ने बड़े सालों से बड़े सालों से किसी भी राज्य में ऐसा माहौल नहीं देखा है। तो एक तरफ मोदी जी के लिए कई खड्डे खुद रहे हैं पार्टी की तरफ से, उनके अपने लोगों की तरफ से ही, दूसरी तरफ कांग्रेस का उफान जो जिस तरह से अभी दिख रहा है हरियाणा में, कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ तय माना जा रहा है कि कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो है वो सरकार बनेगी बनेगी। महाराष्ट्र में बीजेपी महायुति जो है, बीजेपी गठबंधन बुरी तरह से फंसा हुआ है इस पर कई मामलों में। एक सहारा था कि लाडली बहना के जरिए कुछ उभर पाएंगे, कुछ सहारा मिलेगा, लेकिन वो जो मामले हुए हैं अभी बदलापुर वाले, उसके बाद वहाँ लोग सीधा सरकार से पूछते हैं लाडली बहना हमें नहीं चाहिए, हमें सुरक्षित बहना दीजिए। तो वो भी एक आखिरी दाव बीजेपी का वहाँ फेल होता नजर आ रहा है। तो ऐसे में अगर इस सारे राज्य बीजेपी के हाथ से निकलते हैं तो कुर्सी किसकी डोलती है? कुर्सी डोलती है मोदी जी की। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। pradeepchauhan को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।